हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक टू यूफिट इडिया दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका यूफिट इडिया में मेरा नाम है पुनीदगर्ग दोस्तो ले आया हूँ आज आपके लिए एक और सवाल जीया हमारे वियूर नहीं हमसे पूछा एक सवाल लेना चाहते हैं दो ट्रेडमिल और कंफ्यूज हो रखे हैं दो ट्रेडमिल के बीच तो दोस्तो आज उनकी इस प्रॉब्लम को उनकी इस उलजन को दूर करेंगे और बताएंगे कि वह अपने लिए कौन सा ट्रेडमिल इन दोनों में से ले सकते हैं तो दोस्तो ऐसे नए नए वीडियो के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप फर्स टाइम हमारे चैनल पर आए हो और अगर आप प्लैनिंग कर रहे हो कोई भी फिटनेस लेने के बारे में या फिर आपके एक्यूपमेंट में आ रही है आपको कोई प्रॉब्लम तो आप हमसे ले सकते हो हम आपकी पूरी है और आपके को ठीक कर देंगे घर बैठे बैठे तो चलिए दोस्तों शु प्रेट मिल का कंपैरिजन करेंगे स्टैप बाइस टैप आपको दोनों की स्पैसिफिकेशन कंपेर करके बताता जाओंगा और फाइनली लास्ट में हमापको बताएंगे कि हमारी ऑपेनियन क्या है तो आप देख सकते हो इस तरह आपको दिखाए देगा दिखाए देगा दोस्तों बात करते हैं दोनों की स्पैसिफिकेशन की कंपैरिजन की यहां पर बताई गई है यहां पर इस पर माक्सिमूम बताई गई है तो यहीं पर आ जाता है है motor इसकी 3.5 спас power है और इसकी 4 hours Petersburg कि पीक है लेकिन speed इसकी कम है और इसकी जाँदा है तो आप समझ सकते हैं कि ऐसा possible नहीं है अगर motor में फर्क होगा तो speed हमेशह उसकी जादा होगी जिसकी motor heavy है, इसलिए आपको बताए है कि motor में मुझे खास कोई फर्क लगता नहीं है mostly two hours power की जो भी machines हाती है उनमें सभी में यही speed आपको देखने के लिए मिलती है बात करते हैं अब दोनों की weight capacity की तो दोस्तो weight capacity के मामले में 110 kg तक आपको support करती है और यह 120 claim करती है जबकि साफ लिखा गया है कि अगर आप मशीन लेते हैं 120 kg तक की तो आपको 80-90 kg वाला person उसके उपर running कर सकता है तो इस बात का ध्यान में रखिए बात करते हैं इसके जो track size है तो दोस्तों इसका जो track size है 16 by 43 inches का है वहीं जो fit kit की machine है उसका जो track size आपको मिल जाता है 1.5 by 47 जी हां 1.5 by 47 inches का मिल जाता है तो इस मामले में यह machine थोड़ी सी मुझे पसंद ज्यादा आई क्योंकि इसका track size इससे बड़ा आपको मिल जा रहा है 4 inches काफी होता है लेंद के मामले इसके इलावा दोनों में ही manual incline available है एक extra feature यहां पर आपको मिल जाता है क्योंकि इसमें 100 के साथ M लगा हुआ है M का मतलब है multifunctional treatment तो इसके अंदर आपको vibrator भी मिल जाता है जिससे आप अपनी body की जो massage है या आप vibration का यूज कर सकते है एक exercise के लिए तो यह आपको एक फायदा यहां पर बात करते हैं अब दोनों की warranties की तो यहां आपको fit kit में वन year की warranty दी जा रही है वहीं डूरा fit में भी आपको one year की warranty दी जा रही है बट यूरा fit आपको three year की motor warranty भी provide कर रहा है बात करते हैं दोनों के pricing की तो दोस्तों यहां पर यह machine आपको मिल जाती है 27 के आसपास range पर यहां पर यह machine मिल जाती है 26 के आसपास तो प्राइजिंग में almost दोनों ही सेम है दोस्तों यह तो है इनकी स्पेसिफिकेशन जो company ने लिखा हुआ है अब बात करते हैं अब आ जाते हैं मुद्दे पे की हमारी opinion क्या है तो मैं आपने viewer से इतना ही कहना चाहूंगा कि अगर आपके घर में स बड़ी बात नहीं हो सकती है कि इससे हमारा क्या फायदा होने वाला है लेकिन यहां पर अगर आपको स्पीड ज्यादा मिल रही है तो मोटर भी इसी मशीन की हैवी मुझे लग रही है इसके इलावा दोस्तों track size जो सबसे बड़ी चीज होती है treadmill लेते समय हमेशा ध्यान र मिल रहा है तो यह एक extra exercise आपको मिल जा रही है अगर आप यही वाइबरेटर कहीं भाहर से खरीते हैं सिर्फ वाइबरेटर तो आपको 10-12,000 रुपे खर्ष करने पड़ सकते हैं तो यह तो थी हमारी opinion हमारे viewer को बट खतम करने से पहले मैं एक चीज और आपको बता देना च को service कहां से मिलने वाली है otherwise आपके पैसे खराब हो सकते हैं अपने machine अगर online बंगा ली और उसके बाद कलकोस में कोई problem आती है और आपको service नहीं मिलती है तो आपके साथ बहुत बड़ी problem हो सकती है आपके सारे पैसे खराब हो जाएंगे या फिर आपको बहुत पैसे दे के उसको ठीक कराना होगा तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आएगी और जिन वियों ने हमसे यह सवाल पूछा है उनको भी फैसला लेने में असानी होगी तो दोस्तों ऐसे नई नई वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहे हैं मिलते हैं कल आप